और अब आपको लेके चलेंगे एक जनसभा में, जहाँ पर कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनता को संबोधित कर रहे हैं मध्य प्रदेश में।
संग्राम से जुड़े हैं। मेरठ में जहाँ अंग्रेजों के खिलाफ सैनिकों ने आजादी के आंदोलन का बिगल बजाया था, वहीं खरगोन की इस धरती पर महान योद्धा और स्वतंत्रता सेनानी भीमा नायक ने आदिवासी आंदोलन का नेतृत्व किया और माँ भारती की रक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी थी। मैं अठारह सौ सत्तावन की उस क्रांति के सभी योद्धाओं को और विशेषकर भीमा नायक को आज फिर एक बार अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। इन महान आत्माओं को नमन करता हूँ। भाजपा की सरकार ने शहीद भीमा नायक जी की स्मृति में स्मारक का भी निर्माण करवाया है और इसलिए मैं शिवराज जी और उनकी सारी टीम को बधाई देता हूँ। जब मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था तो गुजरात, राजस्थान और मध्य प्रदेश तीन की जहाँ सीमाएँ मिलती है वहाँ मानगढ़ करके एक स्थान है और हम सबको पता है कि गोविंद गुरु आदिवासी समाज में राष्ट्रभक्ति जगा करके अंग्रेजों को लोहे के चने चबाने के लिए मजबूर कर दिया था। ऐसे महान गोविंद गुरु की स्मृति में मानगढ़ में एक भव्य स्मारक बनाया है। और जब मैं गुजरात में था तो अक्सर गोविंद गुरु को श्रद्धांजलि देने साल में एक बार जरूर जाता था। और मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात के आदिवासियों का बड़ा श्रद्धापूर्वक मेला आज भी मानगढ़ में लगता है। और इसलिए ये मेरा सौभाग्य है कि इस चुनाव अभियान के आखिरी सभा में मुझे जनजाति समुदाय, आदिवासी भाइयों के और बहनों के दर्शन करने का और उनके आशीर्वाद प्राप्त करने का अवसर मिला है।
साथियों, इस रविवार को जब आप मतदान केंद्र पर पहुंचेंगे तो इतिहास रचने वाले हैं। आप दशकों बाद दशकों बाद लगातार दूसरी बार पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने वाले हैं। इस बार आप सिर्फ एक वोट नहीं डालने वाले, बल्कि विकसित और वैभवशाली नए भारत की नींव को मजबूत करने वाले हैं। साथियों, लोकतंत्र में चुनाव सरकार बनाने के लिए होता है। राजनीतिक दल और जनप्रतिनिधि उम्मीदवार आपसे अपनी अपनी नीयत और नीति के हिसाब से वोट मांगते हैं, लेकिन 2019 का ये चुनाव पहले के चुनावों से बिल्कुल भिन्न है, अभूतपूर्व है। इस चुनाव का नेतृत्व देश की जनता कर रही है, आप लोग कर रहे हैं। मतदान किसी दल के लिए नहीं, बल्कि पूरा देश, देश का हर मतदाता इस बार मतदान दल के लिए नहीं, देश के लिए कर रहा है। जनता सिर्फ सरकार बनाने के लिए नहीं, बल्कि देश बनाने के लिए, देश का भविष्य बनाने के लिए, 21वीं सदी का नया भारत बना के लिए जनता जनार्दन खुद मैदान में है। भाइयों बहनों, मैंने सालों तक पार्टी का काम किया है, मैं कभी मध्य प्रदेश का भी प्रभारी रहा हूं, यहां की हर जिले को छान मारा है। जब गुजरात में चुनाव होता था तो मुझे धार, खरगोन, झाबुआ सब लोग मदद के देते थे। जब यहां चुनाव होता था तो मैं भी मदद के लिए आता था। मेरा परिचय आप लोगों से बहुत पुराना है। मेरी और भा-, आपकी भाषा भी एक है, हम एक जैसा ही बोलते हैं। हम इतनी बड़ी पार्टी है, कुशाभाऊ ठाकरे जैसे महापुरुषों के तपस्या से बनी हुई पार्टी है। लेकिन मैं बताऊं, कोई बुरा मत मानना भाई, चुनाव के दिन है, बुरा मत मानना। मैं संगठन मंत्री था तब भी, मैं पार्टी के संगठन का काम करता था तब भी।
आप देख रहे थे मध्य प्रदेश के खरगोन से बीजेपी की रैली, जिसमें कि प्रधानमंत्री जनता को संबोधित कर रहे थे।